Hello dear students, today we will study lesson number 8 Harold our hornbill. Hornbill क्या होता है? पहले टाइटल समझते हैं। Hornbill एक चिड़िया का एक चिड़िया होती है। ये जो चिड़िया है ना जिसकी बड़ी सी बीक है, काली सी बॉडी है, ब्लैक एंड वाइट बॉडी है, येलो कलर की इसकी बीक है। इस चिड़िया की बात हो रही है जिसका नाम यहाँ पर Harold है। Harold, ठीक है। ये Harold एक चिड़िया होती है जो ऑथर के यहाँ रहने लगती है और ऑथर इससे, ऑथर जो हमारे रस्किन बॉन्ड हैं वो इससे बहुत अटैच हो जाते हैं। वो अपने बचपन का काफ़ी इंपॉर्टेंट टाइम इस चिड़िया के साथ बिताते हैं। तो यही एन्चेंटिंग सी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी Harold के बारे में ऑथर हमें बता रहे हैं, ठीक है। जो Harold को उन्होंने एज अ पेट अपने घर में रखा था जब वो एक छोटे बच्चे थे। Harold को एक नया घर मिल जाता है जब वो अपने घोंसले से हमारे ऑथर यानी कि रस्किन बॉन्ड के यहाँ गिर जाता है, ठीक है। तो यहाँ से हमारी स्टोरी शुरू होती है। अभी जब स्टोरी बिगिन करते हैं तब Harold बॉर्न नहीं हुए हैं। यहाँ पे मम्मा Harold हैं और फादर hornbill हैं, ठीक है। मम्मा Harold के बेबी होने वाला है तो फादर hornbill उनको एक अच्छी सी जगह ले जाते हैं। एक ट्री के ट्रंक में एक छोटा सा होल जहाँ पे ऑलरेडी बना हुआ होता है वहाँ पर ले जाते हैं। बहुत सर्दियों की समय है। Harold की मम्मी और पापा बहुत अच्छे हस्बैंड वाइफ हैं, वो भी दोनों चिड़िया हैं, Harold हैं, वो दोनों अच्छे हस्बैंड वाइफ हैं। जनवरी की सुबह है और फिर Harold के फादर उसकी वाइफ को एक ट्री के ट्रंक के होल में ले जाते हैं और वहाँ पर एक ऑलरेडी एक हॉलो सा एक छेद होता है जो कि वेदर की वजह से ख़राब हो रखा होता है। उस उस हॉलो की रिपेयरिंग उसके फादर करते हैं, Harold के फादर, मम्मी को वहाँ बिठा देते हैं और कुछ मिट्टी से, कुछ स्टिक से, कुछ गोबर से, तिनकों से ला ला के वो पूरा अपना एक अच्छा सा घोंसला बना देते हैं। उसकी फादर वहाँ पे उसकी मम्मा को बिठाकर उसका अच्छे से कवर कर देते हैं, मतलब मम्मा कोजी कोजी करके मम्मा को अंदर बिठा देते हैं और बस इतनी जगह छोड़ते हैं कि वो अपनी वाइफ से कभी कभार बातें कर सकें। उसको अंदर ही रखते हैं। क्यों अंदर रखते हैं? क्योंकि मम्मा के बेबी होने वाला है, Harold बॉर्न होने वाला है। वो थोड़ी छोटी जगह थी इसलिए मम्मा थोड़ा अनकंफर्टेबल फील कर रही थी और Harold की मम्मा वहाँ पर कैदी बन के रही कम से कम दो महीने तक, क्योंकि ये दो मंथ बहुत ही ज़्यादा ठंड के थे और मम्मा के बेबी बॉर्न होने वाला था। फिर थोड़े दिनों बाद मम्मा के एक अंडा होता है और उस अंडे में से निकलता है हमारे यहाँ का मेन कैरेक्टर जो कि Harold है, ठीक है। अब Harold की बचपन की कथा बताते हैं। जब Harold बहुत छोटा था तो वो बिल्कुल भी ब्यूटीफुल नहीं था। जब वो नेकेड था, नेकेड माने अर्ली जब उसका चाहे बॉयहुड था, बिल्कुल बॉर्न हुआ था, तो वो बहुत सुंदर सा देखने में नहीं था, ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं था।
उसकी लाल सी चोंच थी और वो चोंच बिल्कुल मैच करती थी जैसे कि ट्री जो हाँ जिस ट्री पे वो बॉर्न हुआ था ना, जिस ट्री पे वो बॉर्न हुआ था उसके भी लाल लाल से कलर के फूल थे, तो उसकी जैसी थोड़ी थोड़ी उसकी जो चोंच थी जब वो बॉर्न हुआ था, ठीक है। और वो बहुत ही हंग्री रहता था, बहुत ही भूखा रहता था, हर समय खाने के लिए रेडी रहता था, उसकी पेट कभी नहीं भरता था। उसके मम्मी पापा उसके लिए तरह तरह के के फ्रूट और ये सब चीज़ें ला ला के चोंच में, उसकी चोंच में डालते रहते थे और वो बहुत ही खाऊ किस्म का था, बहुत ही खाना खाया करता था जब वो छोटा था। ज़्यादा स्मार्ट नहीं था, चूज़ा था, था बिल्कुल। और जैसे जैसे वो बड़ा हुआ उसके रूम में उसे बहुत ही कंजस्टेड सा फील होने लगा क्योंकि वो थोड़ा थोड़ा बड़ा हो रहा था। और एक दिन क्या हुआ, उसकी मम्मा वॉल से बाहर निकल गई और उन्होंने अपने पंख फैलाए और वो जाकर ट्री की टॉप पर बैठ गई। अब हस्बैंड ने जब देखा उसकी मम्मा बाहर आ गई, यानी कि बेबी थोड़ा सा बड़ा हो गया है, मम्मा अब बाहर आ गई हैं अपने घोंसले में से, और फिर वो दोनों उड़ते हैं और छत के सॉरी ट्री के ऊपर वाले हिस्से में बैठ जाते हैं और बातें करते हैं। और धीरे धीरे पापा जो उसकी नर्सरी की वॉल्स है, नर्सरी यानी कि जिस प्लेस में अभी Harold है, उस ट्री ट्रंक को रिपेयर कर देता है जिससे कि Harold गिर ना जाए। Harold अपने उस छोटे से पिंजरे में, छोटे से रूम में खुश था, उसको कोई मन नहीं था कि मैं बाहर जाऊं और उसको अपनी लाइफ बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में गुजारी जा रही थी। वो मज़े से अपनी लाइफ जी रहा था। मम्मी पापा भी बहुत केयरिंग थे, पापा और मम्मी बहुत अच्छे थे उसके साथ। एक दिन दोपहर में क्या होता है, जब Harold सो रहा होता है और मम्मी पापा पिंजरे में नहीं होते, सॉरी मम्मी पापा उस नेस्ट में नहीं होते हैं, वो अपनी मीठी सी नींद में होता है दोपहर की, उसको एक आवाज़ सुनाई पड़ती है जो आवाज़ बिल्कुल अलग थी उसकी पेरेंट्स की आवाज़ से। और इतने में ही वहाँ की उसके नेस्ट की बाहर वाली दीवार टूट जाती है और कुछ बहुत बड़ा सा येलो कलर का बालों वाला कुछ अंदर तक उसको झांक रहा है। और वो क्या था, और ये वो जो चीज़ थी वो उसके पापा मम्मी की चोंच नहीं थी, ये थी एक सिवेट कैट, बड़ी सी बिल्ली, एक जंगली बिल्ली। और Harold इतने में ही कुछ कर पाता या या वो उसको अटैक कर पाती, इतने में ही Harold के मम्मी और पापा आ जाते हैं और वो चोंच मारते हुए, ए, शोर मचाते हुए अपनी बड़ी बड़ी चोंचों से उसको मारते हैं बिल्ली को, ठीक है। इन the ensuing मिली, और इस इस घमासान युद्ध में क्या होता है, Harold अपने बिल में से गिर जाता है और वो गार्डन पे आकर गिरता है। वो यानी कि वो छोटा सा बच्चा, वो छोटा सा hornbill इस फाइट में, इस नॉइजी सी फाइट में गिर जाता है अपने नेस्ट में से निकल के।
इतने में ही कि कैट उस पर अटैक कर पाती या उस पर उसको कब्ज़े में कर पाती, क्योंकि वो नीचे गिर गया था। जो ग्रैंडफादर हैं ऑथर के, वो उसको उठा लेते हैं, Harold को उठा लेते हैं और उसको वरांडा में ले आते हैं, घर के अंदर ले आते हैं। Harold के कुछ पर टूट चुके हैं और वो बिल्कुल ऐसा नहीं लगता कि वो बच भी पाएगा या नहीं, उसको जल्दी से किसी न किसी जगह ठिकाने में रखना पड़ेगा। तो ग्रैंडफादर ने और ऑथर ने मिलके उस ऐसा रोल निभाया जैसे कि उसके मम्मी पापा हैं, उसको एक सुरक्षित जगह वरांडा में ले गए। ठीक है, हेरॉन Harold देखने में बहुत ही सिंपल सा लग रहा था, बहुत ही अट्रैक्टिव सा नहीं लग रहा था, उसकी काफ़ी चोट लग चुकी थी और और जब उसकी चोट से उसको जो जगह जगह चोटें लगी थी, जब वो उससे थोड़ा ठीक हुआ तो वो लोगों के करीब आने लगा, उसको भी अच्छा लगने लगा। और ग्रैंडफादर और मैं मिलकर उसका पूरा ध्यान रखते थे, उसके खाने पीने का, और वो हमसे जैसे ही हम उसके लिए खाना लेके आते थे वो हमसे मिलता था और उसका प्यारी सी चोंच थी और वो जैसे ही हमें देखती थी वो काका की की चिल्लाने लगती थी और हम उसको खाने में देते थे कुछ फ्रूट्स, कुछ इंसेक्ट्स, कुछ एनिमल फूड, कुछ ग्रीन लीव्स, सब वो मिलके अच्छे से खा पाता था। और उसके पास खाना पीना रखकर हम थोड़ी दूर चले जाया करते थे। वो बहुत अच्छे से रह रहा था हमारे साथ, उसे वहाँ पे रहने में कोई दिक-, दिक्कत नहीं थी और वो जितने वो बिल्कुल एक टेनेंट की तरह, एक किराएदार की तरह हमारे यहाँ रहता था। वरांडे में जितना वरांडा था वो सिर्फ उतने में ही घूमा और टहला करता था, बिल्कुल भी कोई शिकायत का मौका नहीं देता था। एक दोपहर में क्या होता है, उनके यहाँ वरांडा में एक पार्टी चलती, टी पार्टी। ठीक है, उस टी पार्टी में क्या होता है, जो ये हमारे Harold जी हैं वो थोड़े से डिस्टर्बिंग मूवमेंट सा कर देते हैं। कुछ काला सा और सफ़ेद सा आता है, अपनी नॉइज़ नॉइज़ करता हुआ अपने फ्लैप करके अपने विंग से, और एक छोटा सा टुकड़ा ले जाता है एक रॉड के पास। टोस्ट का कुछ टुकड़ा रखा हुआ था वहाँ पे, नाश्ता पानी जो चल रहा था वरांडा में, जो टी पार्टी थी, वो उठा के ले जाता है एक रॉड के पास और वहाँ पर सीलिंग के पास बैठ के वो खाने लगता था। ठीक है, तो ये उसकी एक एक्टिविटी दिखाई है। Harold ज़्यादा कोई ख़ास ब्यूटीफुल तो था नहीं, क्योंकि उसका एक बड़ा छोटी सी बॉडी और बड़ा सा मुंह था, लेकिन वो बहुत अच्छे नेचर का था, बहुत ही फ्रेंडली सा था और घर के लोगों के साथ भी वो बहुत अच्छे से रहता था। ठीक है।
He remained on good terms with most members of the household during his lifetime of twelve years. वो बारह साल ज़िंदा रहा और वो बारह के बारह साल हमारे घर के लोगों के साथ बहुत अच्छे से रहा। Harold उनसे ज़्यादा दोस्ती करता था जो उसको खाना देते थे। आपको याद होगा ना शुरुआत में भी उसके मम्मी पापा उसको खूब वैरायटी का खाना खिलाते थे, उसे खाने पीने का बचपन से ही बहुत शौक रहा है। वो अपनी बड़ी सी ग्रेट बीक से बहुत अच्छे से खाना खाया करता था। While I turned down his offers, वो इतना प्यारा था कि समटाइम्स वो अपनी चोंच से मेरे को भी खाना खिला दिया करता था। लेकिन मैं उसका खाना तो खा लिया करता था, लेकिन जब वो मुझे बीटल्स और अपनी ऐसी चीचड़े पीचड़े से, यानी कि जो नॉन वेज टाइप की चीज़ें हैं, वो जब मुझे खिलाता था तो मैं नहीं खाता था। ये हमें ऑथर बोलते हैं। मैं ज़्यादातर उसके साथ बनाना शेयर करना पसंद करता था। लेकिन Harold खाने का इतना शौकीन था कि खाने में ज़रा सी भी डिले हो जाए, देर हो जाए, तो वो मुझे आवाज़ लगाने लगता था और उसकी जो चिल्लाने की आवाज़ थी वो बहुत ही रफ़ और लाउड हो जाती थी और शोर मचाने लगता था और किचन विंडो पे आकर अपनी चोंच से टक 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 करने लगता था क्योंकि उसे भूख लगने लगती थी। और Harold जो था वो अपने ऊपर बहुत ध्यान देता था, अपनी पर्सनल अपीयरेंस पे। अपने साथ वो एक रफ रो पॉट लेके चलता था जो कि उसकी बॉडी में अटैच थी और used it very skillfully as an item of his morning toilet. और सुबह की वॉशरूम जाने में के लिए वो इसको बहुत अच्छे से इस्तेमाल करता था। क्या करता था, ये जो रो, रो है, रो पॉट है, ये उसकी बॉडी में सिचुएटेड एक ग्लैंड है जो उसकी परों के, पूंछ के परों के नीचे है और उसमें से एक येलो सा लिक्विड निकलता था। उस येलो लिक्विड में वो आ, डिप कर लेता था अपने आप को और वो अप, अपनी चोंच को और वो टाइम टू टाइम अपनी बॉडी पे उसको मला करता था फेदर्स पर और अपने नेक पर और अपनी बॉडी पर सारे में वो पॉलिशिंग टाइप अपनी कर लेता था उस येलो लिक्विड से। और जब मैं कभी उसे पकड़ता था ना Harold को, तो मेरे भी हाथों में वो लग जाया करता था वो येलो लिक्विड। तो ये हमें सब बातें ऑथर बता रहे हैं। Harold किसी भी चमकीली सी ग्लिटर सी चीज़ से खेलने लग जाया करता था और बाद में उसे खा जाया करता था। उसको बनाना बहुत पसंद था, उसको खजूर पसंद थे और उसे राइस बॉल्स बहुत पसंद थी। राइस उबाल कर, ठीक है, उसको छान लिया और उसकी बॉल्स बनाकर मैं उसकी तरफ फेंका करता था और वो उछल कर हवा में वो बॉल खाया करता था, उसको टॉस करता था, उछालता था और वो खाता था। और इस चीज़ में वो बहुत मास्टर हो गया था कि वो कैच करने लगा था चीज़ों को। फिर धीरे धीरे मैंने उसे टेनिस बॉल कैच करना सिखाया और कम से कम मैं थोड़ी दूर जाकर, यानी कि फिफ्टीन यार्ड्स जाकर वो टेनिस बॉल उसको फेंकता था और वो अपनी चोंच में पकड़ लेता था। मैंने Harold को ज़्यादातर कभी पानी पीते हुए देखा तो नहीं, लेकिन उसे बारिश बहुत पसंद थी। जैसे ही बारिश आने वाली थी वो Harold शोर मचाने लगता था, आवाज़ें निकालने लगता था और कम से कम एक एक घंटे पहले, पहली बारिश की एक घंटे पहले ही वो साउंड करने लगता था और हमें पता चल जाता था कि बारिश आने वाली है। मुझे बहुत अच्छा लगता था, लेकिन आंटी रूबी जो है वो अक्सर इरिटेट हो जाती थी, क्योंकि जैसे ही वो कहीं जाने लगती थी Harold शोर मचाने लगता था और Harold का तो मतलब होता था कि वो बारिश होने वाली है, लेकिन आंटी समझती नहीं थी और जब वो जब वो जैसे ही घर आती थी तो वो ऊपर से नीचे तक पानी में लथपथ होती थी और फिर उन्हें देखकर Harold बहुत ही ज़ोर से हंसा करता था। As the storm clouds would gather and gust of wind would shake the banana tree, Harold would get very excited. जैसे ही तूफानी हवा चलती थी और बनाना के पेड़ हिलने लगते थे, Harold बहुत खुश हो जाता था क्योंकि उसको बारिश बहुत पसंद थी। उसकी जो आवाज़ थी वो भी चींची की आवाज़ में बदल जाया करती थी और वो चींची से वी वी करने लगता था, शोर मचाता था, खुश होता था जब तक बारिश की बूंदें पड़नी शुरू होती थी वरांडा पे। और जो वो मिट्टी की खुशबू थी ना, उससे Harold बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होता था, उसे बहुत ही प्लेजर आता था और वो आनंद आता था और वो शोर मचाया करता था। जब हवा एकदम से विंड स्टॉर्म के बाद जब हवा चल रही है और बारिश की बौछार वरांडा के अंदर आ रही है, Harold अपने पर खोल लेता था और पर खोल के डांस करने लगता था। एक सर्कस के क्लाउन की तरह, सर्कस के जोकर की तरह वो गोल गोल घूमने लगता था। अब ऑथर हमसे बोलते हैं कि मेरे ग्रैंड पेरेंट्स और मैं वरांडा में उसकी खुशी देखकर बहुत खुश हो जाते थे और उसके साथ अपनी हैप्पीनेस बांटते थे। बहुत सालों तक मैं उसे मिस करता रहा, उसकी आवाज़ों को, उसकी उसकी जो वो अपनी चोंच से बैंग करता था वो सब। अगर अब वो एक अच्छा सा मैसेज देता है कि अगर हॉर्नबिल्स के लिए भी कोई जन्नत होती है, कोई स्वर्ग होता है, तो मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि वहाँ पर भी उसे बारिश की बूंदें महसूस होएं, वहाँ पर भी उसको बहुत सारी टेनिस बॉल्स मिलें कैच करने के लिए और वो जहाँ भी हो, जन्नत में हो, हेवन में हो, वो अपनी अपनी बारिश इंजॉय करे, अपनी बहुत सारी टेनिस बॉल्स के साथ खेलता रहे। तो ये जो था, ये ऑथर की लाइफ का एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा एक्सपीरियंस था जब वो एक छोटे बच्चे थे और वो उनके घर में एक Harold, एक hornbill, एक hornbill चिड़िया उनके घर में आ गई थी और उन्होंने रस्किन बॉन्ड ने अपना समय, अपना चाइल्डहुड कम से कम बारह सालों तक उस चिड़िया के साथ बिताया। तो उन्होंने ये अपना सारा एक्सपीरियंस हमें शेयर किया है। चिल्ड्रन, I hope आपको मेरा एक्सप्लेनेशन समझ आया होगा। If you have like the video, don't forget to give a thumbs up to Saxena Tutors and share my video more and more among your friends. Thank you, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.